ओम शान्ति पंज अक्तोबर 2001 की बाबा दी सकार मुल्ली बाबा ने किया मीठे बच्चे आत्मा ते शरीर जो पतित ते काले बन गईने उनु बाप दी याद नाल पावन बनाओ क्योंकि हुन पावन दुनिया विच चलना है बाबा की केंदे है कि मीठे बच्चे हुन आत्मा ते शरीर जो पतित ते काले बन गईने उनु पगवान दी याद नाल पावन बनाओ क्योंकि हुन पावन दुनिया विच चलना है फिर प्रशन है पगवान किन बच्चे नू मिलदा है बाबने केडा हिसाब दस्या है बाबा केंदे विच पगवान किन बच्चे नू मिलदा है ते बाबने केडा हिसाब दस्या है उत्तर है जिन्ना ने शुरू तो पगदी किती है औना नू ही पगवान मिलदा है तब बाबने एहे हिसाब दस्या है कि सब तो पहला तुसी पगदी कर दियो ऐसले तुसी ही पहले पहले पगवान द्वारा ग्यान मिलदा है जिस नाल फिर तुसी नई दुनिया दे विच राज्य गर दे हूँ बाबा केंदे है कि तुसी अद्धा कलप मैंनू याद किता है ता मैं आया हाँ तो हाँ नू पगती दा फल देन वास्ते गीत है मरना तेरी गले विच जीना तेरी गले विच ओम शान्ती बच्चे ने गीत सुनिया जोदो कोई मर्दा है ता बाप दे कोल जनम लेंदा है जान दे हूँ कि असी आत्मामा है ओहो हो गई शरीर दी गल इक शरीर छड फिर दुज्जे बाप दे कोल जान दे हाँ तुसी वी किन्ने साकारी बाप कित्ती है असल विच्च हो नेराकारी बाप दे बच्चे तुसी आत्मा परम पिता परमात्मा दे बच्चे हो रैन वाले भी उत्थो दे हो जीनू निर्वान ताम ते शान्ती ताम किया जन्दा है ता बाप भी उत्थे इरंदे है एथे तुसी आके लोकिक बाप दे बच्चे बन दे हो ता फिर उस बापनू पुल जन्दे हो सत्यूग विच्च तुसी बोत सुखी बन जन्दे हो ता उस परलोकिक बापनू पुल जन्ने हो सुख विच्च उस बाप दा सिमरन नहीं कर दे हो दुख विच्च याद कर दी हो कि आत्मा याद कर दी है जदो लोकिक बापनू याद कर दी है ता बुद्धी शरीर तरफ चली जन्दी है उस बाबानू याद करांगे ता कमांगे ओ बाबा, है दोनों बाबा, राइट अक्षर बाप ही है, ओ हो वी फादर ते एहे वी फादर, आत्मा रोहानी बापनों याद कर दी है, ता बुद्धी उत्थे चली जन्दी है, एहे बाप बैठ बच्यानों समझान दे है, हुन तुसी जान दे हों कि बाबा आया होया है, सानू आवदा बनाया है, बाप कहन दे है, पहले पहले तो हानू स्वर्ग विच्च पे जया सी, तुसी बोथ साउकार सी, बाबा बच्यानों याद दिलान दे है, कि पहला पहला तुसी कित्थे आये सी गे, स्वर्ग विच्च तो तुसी बोत सावकार सी फिर 84 जनम ले ड्रामा प्लैन अनुसार हुन तुसी दुखी बने हो ड्रामा अनुसार एहे पुरानी दुनिया खतम होनी है तो हड़ी आत्मा ते एहे शरी रुपी वस्तर जो सतो परदान सी गोल्डन एज तो आत्मा सिल्वर एज विच आई शरीर विच शिल्वर विच आया तो फिर कोपर एज विच आये हुन तो हड़ी आत्मा बिल्कुल ही पतित बन गई है तो शरीर वी पतित है जिवे 14 कैरेट दा सोनना कोई पसंद नहीं कर दे तुसी वी हुन काले आईरन एजड बन गए हों हुन आत्मा ते शरीर दोनों ही काले बन गए है तब फिर पवित्तर की वे बने बाबा समझान देया हैं कि बाबा गयन देवी कलियुग देविच हुन किते ता आत्मा गोल्डन सी गी सतो परदान सी ते हुन की हो गया आत्मा ते शरीर दोने ही तमों परदान अर्थात काले बन गए ता हुन पवित्तर की में बने आत्मा पवित्तर बने ता शरीर भी पवित्तर मिले एहे की में होएगा कि गंगा शनान करन नाल नहीं उकारदी आना हे पतीत पावन आओ ता एहे आत्मा केंदी है ता बुद्धी परलोकिक बाप तरफ चली जान्दी है हे बाबा देखो बाबा अक्षरी किन्न मिठा है पारत विच्चे ही बाबा बाबा केंदे है बाबा केंदे भी बाबा अक्षरी यन्ना मिठा है कि जो दो बाबा बाबा केंदे हां ता बाबा केंदे की प्यार आंदा है हुन तुसी आतम अभिमानी बन बाबा दे बन गए हो। तब बाबा क्यान देने मैं तो हानू स्वर्ग विच्च पे ज्या सी नया शरीर तारन कित्ता सी। हुन तुसी की बन गए हो। एहे गल्ला हमेशा अंदर रहनिया चैंदिया हने। बाबानू ही याद करना चैंदा है। याद ता सब कर दिये न हे बाबा। तुसी आत्मा मां पतित बन गईया हो। ता हुन आओ। आकेसा नू पावन बनाओ। ड्रामा विच्च एहे वी पाट है। ताहीं ता बुलान दें हां। ड्रामा प्लैन अनुसार आनगे जोदो पुरानी दुनिया नू नया बनाना हुन्दा है। ता जरूर संगम ते ही आनगे ता बच्या नू निश्चे ने कि बी लवड मोस्ट बाबा है। केंदे भी आना स्वीट, स्वीटेस्ट। हुन स्वीट कोन है? लोकिक संबंद विच्च पहले फादर है, जो जनम दिन्दा है। फिर है टीचर। टीचर तो पढ़के तुसी मर्तवा पाननी हो। Knowledge is source of income किया जन्दा है। ता ज्यान है knowledge, योग है याद। ता बेहद दा किसे नू पताई नहीं है। चित्रा विच्च तक इन्ना क्लियर समझाया गया ने? कि ब्रह्मा द्वारा स्थापना शिप बाबा करांदे ने। तक क्रिशन की वे रायोग सिखाऊगा? रायोग सिखलांदे ही है सत्योग दे लई। तक जरूर संगम ते बापने सिखाया होएगा। सत्योग दे स्थापना करन वाला है बाबा। ब्रह्मा द्वारा करांदे है। करन करावन हार है ना? ओ लोग ता त्री मूर्ती ब्रह्मा कै दिन दे ने? परन्तु उंच ते उंच ता शिव है ना? ओ हो साकार है ते एहे नीराकार है। स्रिष्टी वी एही है इस स्रिष्टी दा ही चकर फिरदा है फिर रपीट हुनदा रहनदा है। शुक्षवतन वीच स्रिष्टी दा चकर नहीं गाया जानदा। वर्ल्ड दी हिस्टी जोगरफी रपीट हुनदी है। बाबागेंदे शुक्षवतन वीच कोई स्रिष्टी दा चकर नहीं हुनदा एता तर्ती ते ही हिस्टी जोगरफी रपीट हुनदी है। गांदेवी यान सत्युग त्रेता द्वापर कल युग ता वीच जरूर संगम युग चाहिनदा है। नहीं तक कल युग नू सत्युग कोन बनाऊगा। नरक वासियानू स्वर्ग वासी बनाना बाप संगम ते ही अंदेने। जिन्नी पुरानी दुनिया औना जास्ती दुख। आत्मा जिन्नी तमो परदान बंदी जन्दी है औना दुखी हुन्दी है। देवताइं है सतो परदान। बाबाबा के नदेवी देवते सतो परदान ने। ता सुखी ने। उन कल युग देवी चहर आत्मा की बनगी तमो परदान। ता बाबाबा के नदे ताहियों दुखी ने। एहे ता हाई एस्ट ए थोटी गोड़ फादली गोर्मेंट ने, नाल तरमराजवी ने, तब भाब केंदे है कि तुसी शिवाल्य विच रहन वाले सी, उत्थे है विशाल्य, तुसी पावन सी, हुन पतीत बने हों, ता केंने हों कि असीता पापी हां, आत्मा केंदी है कि मुझ निर्गुन हारे विच कोई गुन नाही, कोई वी देवतादे मंदिर्च जामागे, ता उन्ना दे अग्गे, ऐसी तरह केंदे ने, कैना चैंदा ने, बाब दे अग्गे, बाबा केंदे, विपगवान दे अग्गे कही है ता चलो कोई गालनी, पर जेडे वी देवी देवतादे अग्गे जानने आ, ता की गानने आ, कि मुझ निर्गुन हारे विच कोई गुन नाही, आपे ही तरस परोई, ता उन्नू छाड़, ब्रदर नू लग्गे ने, बाबा केंदे, पगवान अन्नू ता चाड़ता, ते जेडे देवी देव, ते सा डेपे अन्परा होगे, क्योंकि आपा भी पुझवान दे बच्चे, ता ओ भी पुझवान दे बच्चे, ता अपा आपस पाई-पाई होगे, ता बाबा केंदे, ब्रदर नू ब्रदर तो कुछ भी मिलदा नहीं है, पा यहां दी पूझा करदे करदे ही ता निचे गिर दी आई हां, हुंड तुसी बच्चे जानदे हों, कि बाप आया होया है, उस सतोसा नू वर्सा मिलदा है, बाकी मनुश्य ता बाप नू जान दे नी, सरवयापी कह दिन दे नी, कोई फिर कहनदे अखणड जोती तत्तव है, कोई फिर कहनदे नाम रूप तो नियारा है, अ किमे केंने हूं तब बापनु ना जानन दे कारण अखंड जोत्य सब्रूप कया दिन्देने जा फिर नाम रूप तो न्यारा किमे केंने हैं बबाबा केंदे बाप नो ना जानन दे कारण पतीत बन गए, तमो परदान बन गए फिर जदो बाप आन देने ता आके सार्यानों पावन बनादेने आत्मा निराकारी दुनिया विच्च बाप दे कोल रेंदी है फिर एथी आके सतो रजो तमो दा पाट बरजान दे है ता आत्मा ही बापनू याद करती है बाप आंदेवी है ता कैंदे ने ब्रह्मा तन दा अधार लेंदा हां ता एहे है भाग्या शाली रत विपगवानू ता निराकारने पर बाबा कैंदेवी मैं भी ब्रह्मा दा अधार लेंदा हां तब ब्रह्मा की ये भाग्या शाली राथ तब गैर आत्मा राथ दे थोड़ा ही हुंदी है कैंदे ने भागी राथ गंगा ले आया हुन ए गलता हो नहीं सक्दी प्रण्तु कुछ भी समझ दे नहीं कि असी की कैंदी हाँ हुन तुसी बच्च्यानु समझाया है कि एहे है ज्यान दी वर्षा इसनल की हुनदा है पती तो पावन बन दी हाँ गंगा जमना ता सत्युग विच्वी हुन दी है कैंदे ने क्रीशन जमना दे कंठे ते खेल पाल करदा सी प्रन्तु एहोजी ता कोई गाल है नहीं ओहो ता सत्युग दा प्रिंस सी ओधी ता बोट संबाल नाल पालना हुन दी है क्योंकि फुल है ना ता फुल किनने सुन्दर हुन देने फुल नाल सारे आके खुश्बू लेंदेने कंडेया तो थोड़ा ही कोई खुश्बू लेंदा है ता बावा केंदे यहे दुनिया है ही कंडेया दि यह दुनिया की बन गी है कंडेया दा जंगल बन गी है अच्छा मिठे मिठे सिकील दे बच्चियाँ प्रती मातपिता बाप दादा याद प्यार comunic good morning, रोहानी बाप दी, रोहानी बच्यानू नमस्टे, रोहानी बच्यान दी, रोहानी बाप दादा जिनू याद प्यार, good morning, नमस्ते, शुकरिया बाबा, शुकरिया. फिरतार ना देलाई मुख्य सार है पहला है कंडियानों फुल बनानवाला मोस्ट वी लवड इक बाप है उसनों बोत लवनल याद करना है खुश्बुधार पावन फुल बन सार्यानों सुख देना है दूसरा है एहे नौलज सोर साफ इंकम है इस तो 21 जनम देलाई तुसी बोत वड़े आदमी बन देयों ऐस लई एनू बाबा केंदे इसनू अच्छी रिती पढ़ना ते पढ़ान है बाबा केंदे वी एहे जड़ी नौलज है एदे नाल तुसी 21 जनमा देलाई की बन देयों साहुकार बन देयों बाबा केंदे वड़े आदमी बन देयों तो ऐस करके इस पढ़ा इनू बड़े ही त्याननाल पढ़ना ते पढ़ाना है आतम अभिमानी बनना है वर्दान है बाब दादानू आवदा साथी समझ के डबल फोर्स नाल कार्य करन वाले सहज योगी भाव कोई वी काम कर दे बाब दादानू आवदा साथी बनाओ तर डबल फोर्स नाल कार्य होगा तिस समरिती वी बहुत सहज रऊगी क्योंकि जो सदा साथ रेंदा है ओदी याद स्वते ही बनी रेंदी है ता एहुजे साथी रैन नाल ते बुद्धी सदा नरिंतर सत्दा संग करन नाल सहज योगी बन जामांगे ते पावर्फुल संग होंदे कारण हर करतवे वीच तो हड़ा डबल फोर्स रहेगा वी पावर्फुल संग वी सोचे वी साथ नाल कोन है शक्ति शाली है ता अपकोई वी काम करांगे ता ओभल फोर्स नाल होगा जीदे नाल हर कार्य वीच सफलता दी अनुभूती होईगी सलोगन है महारथी ओहने जो कदे मायादे पर भाव विच परवश ना होन महारथी ओहने बावा केंदे जो कदे मायादे पर भाव विच परवश ना होन अच्छा ओम शान्ति